Hello friends and welcome to my channel Neetu special kitchen. Friends आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एकदम मार्केट वाले spring roll. आप इसे घर में बहुत जल्दी बना सकते हैं और ये घर में बन भी बहुत crispy आते हैं और इनकी बाहर की लेयर भी इजीली बन जाती है। तो चलिए हम लोग बिना देर करे शुरू करते हैं। तो friends इसके लिए मैंने लिया है एक कप मैदा। इसमें मैं डाल रही हूँ आधा कप कॉर्नफ्लावर। यदि आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप ararot भी डाल सकते हैं। इसमें मैं डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच नमक। अब हम इसको एकदम पतला बैटर बनाएंगे। हम इसमें धीरे धीरे ही पानी डालेंगे, नहीं तो गांठें बन जाएंगी। ये हमारा बैटर तैयार है। ये आप देख सकते हैं, ये आपको इतना पतला रखना है। अब हम पहले शीट तैयार करेंगे इससे। आप एक ऐसे नॉन स्टिक पैन ले लीजिए, गैस जलाएंगे। जब ये हल्का गर्म होगा तब हम ये बैटर इसमें डालेंगे। इसको तेज़ गर्म नहीं करना है, सिर्फ नॉर्मल गर्म करके ही हमें इसमें ये बैटर डालना है। आप इस तरह हाथ इसके ऊपर करके देखेंगे, यदि आपके हाथ पर हल्की सी हीट लग रही है तो आप इस बैटर को इसमें डाल देंगे। ये गर्म हो चुका है। अब मैं एक करछी, सिर्फ एक करछी बैटर लूँगी, इससे ज़्यादा बैटर नहीं लेना है आपको और इसमें ना ही आपको घी लगाना है। सिर्फ आप एक करछी बैटर लीजिए और इसको इसमें ऐसे डालकर ऐसे फैला दीजिए। हम एक प्लेट लेंगे, इसमें सूखी मैदा डाल देंगे। अब आप ये देख सकते हैं, ये नीचे से आराम से उतर जाएगा। ये आप दोनों हाथों से इस तरह आराम से उतार लें। ये बहुत गर्म होता है तो इसलिए बहुत आराम से उतारें। ये हमारी पहली लेयर बनके तैयार है। हम ये इसको इस मैदे पर ऐसे रख देंगे। मैं ऐसे ही सारे तैयार कर लेती हूँ। Friends मेरी ये सारी लेयर बनके तैयार हो चुकी हैं। अब हम इसके अंदर की स्टफिंग तैयार करेंगे। ये मैंने एक पैन लिया है, इसमें मैं डाल रही हूँ दो या तीन चम्मच रिफाइंड ऑयल। इसमें मैं डाल रही हूँ एक प्याज, जिसे मैंने ऐसे लंबा लंबा काटा है, जैसे कि हम लोग चाउमीन में डालते हैं उस तरीके से काटा है। इसमें मैंने डाला है अदरक और लहसुन का पेस्ट एक चम्मच, एक गाजर लंबी कटी हुई, थोड़ी सी पत्ता गोभी, थोड़ी सी शिमला मिर्च। आप चाहें तो इसमें और भी वेजीज डाल सकते हैं, जैसे बीन्स या स्वीट कॉर्न या स्प्रिंग अनियन भी डाल सकते हैं आप इसमें। अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक, एक चम्मच शेजवान सॉस, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, एक चम्मच टमाटो केचप, हम इन सब्जियों को बहुत हल्का हल्का ही सॉफ्ट करेंगे और इसको एकदम तेज़ फ्लेम पर बनाएंगे, क्योंकि चाइनीज़ फूड हमेशा तेज़ फ्लेम पर ही बनता है। उससे उसका अंदर का जो मॉइस्चर होता है वो बहुत जल्दी सूख जाता है और सब्ज़ी क्रंची रहती है, तो इसलिए इसको तेज़ फ्लेम पर ही बनाएं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी बॉइल्ड की हुई चाउमीन, एक चम्मच सोया सॉस। आप सोया सॉस थोड़ी डालें, आपको लगे कम है तो बाद में डाल लें। हमारी ये अंदर की स्टफिंग तैयार है। अब मैं इसे ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। Friends ये मेरी लेयर तैयार हो चुकी है, ये मेरी स्टफिंग ठंडी हो गई है और तैयार है। अब मैं इतने गैस जला देती हूँ। कढ़ाई मैंने रख दी है और इसमें मैं डाल रही हूँ रिफाइंड ऑयल। मैं इतने स्टफिंग भरूंगी, इतने हमारा घी भी गर्म हो जाएगा। ये Friends मैंने एक लेयर ले ली है। मैं ये स्टफिंग इसमें एक साइड रखूंगी। आप स्टफिंग अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यदि आपको ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा भर लीजिए। ये मैदा इस पर चिपक गया है, आप चाहें तो इसको झाड़ सकते हैं, नहीं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब आपको इस तरीके से फोल्ड करना है जिस तरीके से मैं फोल्ड कर रही हूँ। पहले एक साइड से, फिर दूसरी साइड से और फिर इसको ऐसे गोल राउंड में। ये देखिए बहुत इजीली मिल जाएगा। अब हमें ये यहाँ से चिपकाना है तो आप चाहे तो स्लरी लगा सकते हैं। मैं इसमें थोड़ा सा पानी लगा रही हूँ, ये पानी से भी आराम से चिपक जाएगा। आप चाहे तो थोड़ा सा मैदा घोलकर पानी में लगा सकते हैं। ये देखिए ये हमारा परफेक्ट स्प्रिंग रोल एकदम तैयार है। मैं ऐसे ही सारे तैयार कर लेती हूँ। Friends मेरे ये चारों स्प्रिंग रोल बनके तैयार हैं। अब हम लोग इन्हें फ्राई करेंगे। घी मेरा गर्म हो चुका है, मैं धीरे धीरे ये इसमें छोड़ूंगी। आपको मीडियम फ्लेम पर ही इन्हें तलना है, हाई फ्लेम पर नहीं तलना है, नहीं तो ये कैड़े हो जाएंगे। आप चाहे तो इसको हाफ फ्राई करके बाहर निकाल सकते हैं, दोबारा फ्राई कर सकते हैं जैसे कि मार्केट में वो लोग करते हैं, लेकिन मैं एक ही बार फ्राई कर रही हूँ। Friends आप जब भी किसी पार्टीज़ में जाते हैं या किसी शादी में जाते हैं तो उसमें स्प्रिंग रोल ज़रूर होते हैं। एक बार आप मेरे कहने से ये स्प्रिंग रोल घर में बनाकर देखिए, आपके एकदम पार्टीज़ जैसे बनेंगे। ये घर में बन भी बहुत जल्दी जाते हैं, इन्हें इनमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता और घर में बनते भी बहुत crispy हैं। मैं इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक तल लूँगी। ये मेरे सिक चुके हैं, मैं इन्हें निकाल रही हूँ और दूसरे इसमें डाल रही हूँ। ये आप देख सकते हैं कितने crispy बने हैं। अब मैं ऐसे ही दूसरे तैयार कर लेती हूँ। ये आप देख सकते हैं आवाज़ से कितने crispy हैं।
अब मैं इन्हें सर्व कर लेती हूँ। Friends ये spring roll मैंने सारे तैयार कर लिए हैं और सर्व कर लिए हैं। आप एक बार इस तरीके से spring roll बनाएं, इसकी बाहर की शीट भी बहुत आराम से बन जाती है और बहुत ही आराम से निकल भी जाती है। तो इसलिए आप एक बार मेरे कहने से आप इस तरीके से spring roll घर में बनाएं, आपके बहुत बहुत टेस्टी बनेंगे। आपको बाज़ार से भी मंगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो Friends आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपके spring roll मेरे बताए अनुसार कैसे बने। Friends आप मेरी वीडियोस को यदि पसंद करते हैं तो उसे लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.